कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों, दो तरह के पेपर अपन देख चुके हैं, बड़े ही रिसर्च करने के बाद जो सिलेक्टेड क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है, वही चीजें बताऊंगा मैं आपको कि जो परीक्षा हाल में थोड़ा शत प्रतिशत आएगी। अच्छे से आपने तैयारी करी है और अच्छे से करनी भी है। परीक्षा हाल में जाने से पहले आपको ये पेपर जरूर लगा के जाना है। काफी हद तक क्वेश्चन इसमें से आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। हुबहू पेपर नहीं आएगा पर इसके जैसा आने की संभावना रहेगी, ठीक है। ये मैंने आपको जो बच्चों को जो कोचिंग पढ़ाते हैं ना अपन ऑफलाइन, उनमें बच्चों को सिलेक्टेड क्वेश्चन दिए जाते हैं बेटा, है ना। जो सिलेक्टेड क्वेश्चन है आप खुद ही जानते हैं कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों से मिलकर ही तो पेपर बनता है, कोई अलग से तो आएगा नहीं। तो ये जो चार तरह के पेपर मैंने ये बताए, ये इसके बाद में यहाँ से ये, ठीक है, इन्हीं में से आपके एग्जाम में फंसने के चांस रहेंगे अधिकतर। ये चार पेपर करोगे ना तो आप साठ से सत्तर नंबर स्कोर कर पाओगे। चलिए तो देर किस बात की, फटाफट से शुरू करते हैं। देखिए ए की पावर है एम इंटू ए की पावर है एन। जब आपकी संख्या एक जैसी होती है तो आपने एक शब्द सुना होगा कि गुना में जो होती है घात जुड़ती है। क्या होता है? गुना में घात जुड़ती है। तो ये जो आ नंबर का रहेगा वो एकदम राइट रहेगा कि ए की पावर जाएगी एम प्लस एन। जैसे यहां पर दो की घात तीन है और यहां पर दो की घात दो है, तो हम क्या करेंगे, इस दो को एक बार लिख देंगे और दो की घात तीन प्लस दो यानी दो की घात पांच आंसर आ जाएगा। ठीक है भैया, इस तरह कैसे होगा। बहुपद पी एक्स, बहुपद जो है पी एक्स इक्वल है टू एक्स प्लस फाइव, इसका शून्यक आपको ज्ञात करना है। देखिए शून्यक ज्ञात करने का बेस्ट तरीका बताता हूं मैं, बराबर के उधर आपको जीरो लगा देना है, तो इक्वल हो गया जीरो। अब ये जैसे उधर जाएगा तो एक्स के बराबर देखिए माइनस का पांच हो गया, देखिए ध्यान से देखिएगा है ना, प्लस का उधर गया तो माइनस का हो गया और बटे में आ गया दो, तो माइनस का पांच बटा दो यानी बा ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। अच्छा अगला देखते हैं क्या बोल रहा है तीसरा, वाई अक्ष पर स्थित सभी बिंदुओं की भुज होती है। देखिए जब भी वाई अक्ष पर स्थित रहेगा तो बिंदुओं की भुज, भुज का मतलब होता है एक्स का मान, और एक्स का मान जो रहेगा वो रहेगा शून्य। कब? यदि वाई अक्ष पर है तो। ध्यान से समझिएगा बेसिक को, बेसिक कॉन्सेप्ट यदि क्लियर है आपका, ठीक है, तो टेंथ में भी आप अच्छे नंबर से पास होंगे, है ना। और बेसिक ही कंप्लीट नहीं हो पाया तो बिल्कुल आप कमजोर रहोगे। रट के कोई सी भी चीज अपन नहीं करेंगे और जिसको रटना है वो स्किप कर करके आगे कर सकता है। यदि आप चाहते हैं लंबी रेस का घोड़ा बनना तो इसके लिए थोड़ा सा समय लगेगा, धीर धरना पड़ेगा, अच्छे से वीडियो को समझना पड़ेगा। आगे आपकी मर्जी, जैसा लगे उचित करिए। तो मैंने क्या बताया आपको कि वाई अक्ष पर स्थित सभी बिंदुओं की भुज होती है।
वाई अक्ष पर रहेगा तो एक्स का मान शून्य रहेगा। यदि यहां पर वो एक्स अक्ष बोले तो वाई का मान शून्य होगा, और वाई के मान को हम कहते हैं कोटि। क्या कहते हैं? वाई के मान को अपन कहते हैं कोटि और एक्स के मान को कहते हैं भुज। तो जब वाई अक्ष बोले तो भुज शून्य होगी और जब एक्स अक्ष बोले तो कोटि शून्य होगी। समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण का मान कितना होता है? समबाहु जो होता है ना उसका 60 डिग्री होता है, क्योंकि कोई भी त्रिभुज है उसमें तीन कोण होते हैं और तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। और समबाहु का मतलब क्या है? सारी भुजाएं बराबर है, बराबर एंगल वाले हैं। समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, किस पर करते हैं? 90 डिग्री पर। अगला है वर्ग 90 से 120, इसका मतलब होता है से, जो माइनस की तरह है ना, 90 से 120 का वर्ग चिन्ह है। अच्छा, वर्ग चिन्ह कैसे निकालते हैं? इन दोनों को जोड़ दो, जो पहला है वो निम्नतम सीमा रहती है, दूसरी उच्चतम सीमा। अच्छा, ज्यादा नहीं, डिटेल नहीं पढ़ना है, तो आप क्या करो, दोनों को जोड़ दो, यानी कि 120 प्लस 90 और बटे में दो का भाग दे दो, तो ये आपका वर्ग चिन्ह निकल जाएगा। जीरो की जीरो और नौ बारह, देखिए नौ दो ग्यारह हो गया, हासिल आया एक, ये इक्कीस हो गया, और बटे में कितना आ जाएगा? दो आ जाएगा। जैसे काटोगे दो एक अन्ना दो, भाग नहीं आएगी इसकी जीरो और दो पंजे दस, एक सौ पांच एकदम राइट रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दो परिमेय
परीक्षा के लिए तैयारी करा रहा हूँ मैथ्स की, ठीक है, नाइन्थ के लिए, ठीक है। तो बेटा मैंने अब रिक्त स्थान रिक्त स्थान बताऊंगा, खास खास सिलेक्टेड सिलेक्टेड क्वेश्चन बताऊंगा जो परीक्षा हाल में आपको देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। आईएमपी आईएमपी बड़े ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है, आप सब जानते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन बहुत आते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आंसर को परीक्षा हाल में जाने से पहले एक बार आप जरूर जाकर मिलान कर लीजिएगा, है ना। करनी पांच, पांच करनी तीन, यहाँ पर घात कितनी, देखो करनी के ऊपर जो लिखी रहेगी ना वही घात कहलाती है, तो यहाँ पर तीन घात है। एक ऐसा समीकरण जिसका आलेख एक सरल रेखा होता है, जिसका आलेख सरल रेखा होगा तो वो संरेखित समीकरण कहलाएगा। जब दो किरणें एक ही अंतः बिंदु से आरंभ होती है, जब ये दो किरणें एक ही अंतः बिंदु से आरंभ होगी तो वे एक कोण बनाती है, ठीक है, वो क्या करती है, एक कोण बनाती है। शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का जो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो होगा पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एल, ठीक है बच्चों, ठीक है। यहां से अपन देख सकते हैं ये हो जाएगा आपका पाई एक क्या है, अपरिमेय संख्या है। पाई क्या है बेटा, एक अपरिमेय संख्या। बहुपद एक्स प्लस टू का शून्यक, देखो शून्यक ये दो उधर जाएगा तो माइनस का दो हो जाएगा और ये आंसर आपका बन जाएगा, ठीक है भैया। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अपन बात करेंगे तो ये आपकी अपरिमेय संख्या होगी, ठीक है। किसी बिंदु की एक्स अक्ष से लंबवत दूरी वाई निर्देशांक या कोटि कहलाती है। यदि दो या अधिक बिंदु एक ही सरल रेखा में हो तो वो बिंदु आपके संरेख बिंदु कहलाते हैं।
यहां से आप देख सकते हैं चतुर्भुज हो जाएगा ये, ठीक है। वहां चतुर्भुज जिसके विकर्ण परस्पर समकोण पर आंतरित हो, समद्विभाजित करे, वो सम चतुर्भुज होता है। अर्धवृत्त का जो कोण होता है वो 180 डिग्री का होता है। एक ही अंक की पुनरावृत्ति हो तो उस अंक की क्या कहलाती है, बारंबारता। यहां से देख सकते हैं अपन नाइन की पावर है एक बटा दो, तो यहां पर अपना जो मान आएगा वो मान कितना हो जाएगा तीन। क्यों? क्योंकि तीन की घात दो, तो एक बटा दो कर दो से दो कैंसिल। वाई अक्ष के समांतर रेखा प्रत्येक बिंदु की क्या कहलाती है, भुज समान होती है। सरल रेखा का वहां भाग जिसके दो अंता बिंदु हो, ठीक है, रेखा खंड कहलाता है। आयत के विकर्ण बराबर होते हैं तथा एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। थ्री एक्स क्यूब में एक्स क्यूब का जो गुणांक होता है, थ्री एक्स क्यूब में एक्स क्यूब का जो गुणांक होता है वो कितना होता है, तीन। बिंदु सात कोमा माइनस छह में कोटि का मान, कोटि का मान हो जाएगा माइनस का छह, ठीक है भैया। यहां से अपन बात करेंगे तो दो अपरि, दो परिमेय संख्याओं के मध्य अनंत परिमेय संख्या होती है। दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी होती है, अनंत। बहुपद में सबसे बड़े घात वाले घातांक को बहुपद की घात कहते हैं, ठीक है भैया। कोण बनाने वाली, कोण बनाने वाली दोनों किरणें उस कोण की भुजा कहलाती है। शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। आशून्य अचर पद की घात सदैव शून्य होती है। समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्ण कैसे होते हैं, परस्पर समद्विभाजित होते हैं। तो बेटा ये जो है ना, ये।